आज हम यात्रा कर रहे हैं मुक्तिनाथ मंदिर की। मुक्तिनाथ मंदिर नेपाल के मस्तंग में मुक्तिनाथ घाटी में स्थित सबसे पवित्र मंदिरों में से एक है। मुक्तिनाथ शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। मुक्ति का अर्थ है मोक्ष और नाथ का अर्थ है ईश्वर। मुक्तिनाथ मंदिर का महत्व ये है कि ये माना जाता है कि जो कोई भी इस मंदिर के दर्शन करता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। मोक्ष का अर्थ है जन्म, मृत्यु और पुनर्जन्म के चक्र से मुक्ति। ये इस स्थान पर अपने सभी पापों से छुटकारा पाने में मदद करता है। इस मंदिर में 108 जल धाराएँ हैं, जहां बुलेट और दो कुंडों से लगातार जलधारा बह रही है। ये आप 108 जलधाराएं देख रहे हैं। माना जाता है कि जो भी इन 108 जलधाराओं के पवित्र जल में स्नान करता है, वो मोक्ष की प्राप्ति करता है। इसीलिए लोग यहाँ पर स्नान करते हैं। मुक्तिनाथ को हिंदू धर्म में मुक्ति क्षेत्र कहा जाता है, जिसका अर्थ है मुक्ति या मोक्ष का स्थान। मुक्तिनाथ मंदिर को वैष्णवों के आठ सबसे धन्य मंदिरों में से एक माना जाता है। मुक्तिनाथ मंदिर बौद्धों के लिए भी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि गुरु पद्म संभव ने कुछ समय के लिए इस स्थान पर ध्यान किया था। इस मंदिर में भगवान विष्णु की मुख्य मूर्ति सोने से बनी है। देवी लक्ष्मी और देवी पृथ्वी की दो मूर्तियां भगवान विष्णु की बाएं और दाएं हैं। माना जाता है कि यहाँ भगवान विष्णु को वृंदा की श्राप से मुक्ति मिली थी।